Hello friends, welcome to another video of stock market. आज हम डिस्कस करने वाले एसआरएफ के बारे में। स्टॉक ने आज हमने करेक्शन देखा, स्टॉक अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट के करीब है, यानी 2000। रिसेंटली स्टॉक ने 2100 का भी सपोर्ट को ब्रेक किया। At that moment almost stock 5% नीचे। आज का जो डे लो है वो 2082 है। आने वाले टाइम में स्टॉक शायद और भी गिर सकता है या फिर 2100 के ऊपर भी ये क्लोजिंग दे सकता है, क्योंकि मार्केट जो है वो अभी डे लो पे निफ्टी ऑलमोस्ट 170 पॉइंट नीचे है। निफ्टी ने 17,600 के सपोर्ट को भी ब्रेक किया। सो ओवरऑल मार्केट में एक करेक्शन हम देख सकते हैं। ये स्टॉक अगर 52 वीक साइज देखे वो है five two thousand five hundred and thirty eight. At that moment ये स्टॉक 2086 के करीब, यानी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि 20% स्टॉक अपने हाई से करेक्ट हो जाए, जो कि एक पॉजिटिव फैक्टर है, क्योंकि 2000 के करीब जो सपोर्ट है, अगर इस सपोर्ट के करीब आप, आप इस स्टॉक को बाई करते हो या तो यहाँ से स्टॉक बाउंस बैक देगा, ऊपर की तरफ जाएगा, अगर नीचे गिरता है तो आई डोंट थिंक सो ये बहुत नीचे जाएगा। फिर से आप 1800 के करीब स्टॉक को बाई कर सकते हो, क्योंकि ओवरऑल स्टॉक का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा है। शॉर्ट टर्म में स्टॉक थोड़ा ओवरबॉट हो गया था, बट रिसेंट करेक्शन है वो बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है। प्रेजेंट मार्केट कैप 61,874 है एंड प्रेजेंट जो पी है वो 41.71 है। इससे पहले स्टॉक का जो पी था वो 46, 47 के करीब था, यानी पी जो है वो भी 40 के करीब आ चुका है। सो ओवरऑल जो है करेक्शन में बाई करने का स्टॉक है, आपको 2000 के सपोर्ट के ऊपर बहुत ही इंपॉर्टेंटली नजर रखना है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक करता है शॉर्ट टर्म और गिरावट आ सकता है, देन आपको थोड़ा एवरेजिंग भी करना है। बट अगर आप लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर हो, एसआरएफ जैसे स्टॉक पे आप बाई कर सकते हो फॉर लॉन्गर होराइजन। हालांकि स्पेशलिटी केमिकल, केमिकल सेक्टर के जितने भी स्टॉक है उनका रिजल्ट उतना अच्छा नहीं, इसलिए सारे स्टॉक में भी हमने करेक्शन देखा। सो करेक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट होने हो सकता है या फिर होने वाला है, बिकॉज इसका रिजल्ट जो है वो अच्छा है, आने वाले टाइम में भी रिजल्ट अच्छे आने की उम्मीद है। अगर हम इस पर्टिकुलर स्टॉक के टेक्निकल एनालिसिस करें तो टेक्निकल में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है relative strength index and money flow index. According to RSI and MFI index stock का स्कोर है 52 एंड 68। आने वाले टाइम में स्टॉक और भी गिरे तो ऑब्वियसली जो आरएसआई है वो 50 के नीचे आएगा एंड एमएफआई जो 60 के नीचे आएगा, यानी 70 के ऊपर स्टॉक ओवरबॉट होता है, 30 के नीचे ओवरसोल्ड। अगर कोई स्टॉक अपने 52 वीक्स हाई से 20% गिरा एंड देन वो आरएसआई एंड एमएफआई में भी ओवरबॉट एंड ओवरसोल्ड जोन के बीच में आता है, सो उसे हम डेफिनेटली एक अट्रैक्टिव बेट कहेंगे। ऑल्दो ये माउथ वाटरिंग लेवल तो नहीं है, वो 2000 के करीब अगर स्टॉक आता है then definitely we can accumulate this particular stock. We don't know कि निफ्टी का ये करेक्शन कितनी देर तक चलेगा। निफ्टी अगर और करेक्ट होता है तो स्टॉक में थोड़ा करेक्शन आएगा, देन डेफिनेटली बाइंग भी आएगा। रिटर्न की बात करें, 1 वीक का रिटर्न नेगेटिव है, 1 मंथ का 10% का नेगेटिव रिटर्न स्टॉक ने दिया है, 3 मंथ का रिटर्न पॉजिटिव 17% है, 6 मंथ का 63%। सो 6 मंथ का रिटर्न एट दैट मोमेंट भी बहुत ज्यादा है, बट 3 मंथ पर्सपेक्टिव से देखें 17% का रिटर्न स्टॉक ने दिया, अगर 4-5% 6% और गिरता है सो डेफिनेटली स्टॉक एक अट्रैक्टिव लेवल के करीब आएगा। नाउ स्टॉक का 30 day, 50 day, 100 day, 200 day simple exponential moving average देखें ना, तो स्टॉक जब तक 2000 के ऊपर है अपने 100 day simple and exponential moving average के ऊपर है। हालांकि 2100 के नीचे स्टॉक है and stock at the moment 30 day 50 day simple and exponential moving average के नीचे, जो कि 2200 से 2100 as I said 50 day exponential moving average 2128 है एंड स्टॉक 2100 के नीचे, so definitely it's a bearish sign, but 2000 is a big support क्योंकि वो 100 day simple exponential moving average के करीब आता है। देन 200 डे का जो सपोर्ट है वो 16, I don't think so stock इतना नीचे जाएगा until unless something very negative thing is going to happen. अगर इस स्टॉक का हम रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट देखें, एट दैट मोमेंट जो रेजिस्टेंस है वो 2200 है। 2200 is a very important resistance for this particular stock, जिसको अगर स्टॉक ब्रेक करता है सो 2300 देन 2500 की तरफ मूव करेगा। Then support, support is definitely 2000। हालांकि साइकोलॉजिकल सपोर्ट 2000 है, बट चार्ट पे 2055 is a support for this particular stock. At that moment stock ने इसको क्लोज नहीं, इसको ब्रेक नहीं किया, सो 2050 आपको एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट की तरह दिखेगा। अगर इसके नीचे जाता है सो 2000 is another support and 2000 को ब्रेक करता है शॉर्ट टर्म में स्टॉक 1900 1800 की तरफ भी जा सकता है, डिपेंड करता है मार्केट कैसे रिएक्ट करता है। हालांकि I am very bullish in this particular stock and जितना करेक्शन में आपको मिले उतना ही आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इन एसआरएफ। अगर हम इसका पीयर्स के साथ भी कंपेयर करें so in the in this particular sector जितनी भी कंपनी है उसमें एसआरएफ मार्केट कैप है second biggest company after Pidilite, but look at the price to earning ratio, जहां पे एसआरएफ का 41 है, पिडिलाइट का ऑलमोस्ट 92 90 के करीब का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है। एंड जितनी भी और कंपनी यानी आरती इंडस्ट्री, दीपक नाइट्राइट, अतुल, इन सभी का जो परफॉर्मेंस है वो भी उतना अच्छा नहीं, क्योंकि रिजल्ट में इन सारे कंपनी से रिजल्ट उतने अच्छे डिक्लेयर नहीं किए। हालांकि सबसे बढ़िया कंपनी तो दीपक नाइट्राइट है एक टाइम में, जिसने बहुत बाइंग हमने देखा, फिर स्टॉक थोड़ा करेक्ट हुआ एंड एट दैट मोमेंट जिस रेंज पे है कंपेयरिंग टू एसआरएफ मुझे ज्यादा अट्रैक्टिव जो लगता है वो दीपक नाइट्राइट लगता है, बट रिजल्ट उसके उतने अच्छे नहीं आए कंपेयरिंग टू एसआरएफ। अगर हम इस पर्टिकुलर कंपनी के रिजल्ट को देखें तो सितंबर के रिजल्ट अच्छे हैं क्योंकि सेल्स बढ़ा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो भी बढ़ा है। I am not saying that बहुत बड़ा है, बट कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस हम देख सकते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स 532 करोड़ है एंड नेट प्रॉफिट 382 करोड़, जो कि लास्ट क्वार्टर में 395 करोड़ थे, जहाँ पे सारे स्पेशलिटी केमिकल स्टॉक के मार्जिन बहुत घटे। इसका परफॉर्मेंस मोर और लेस सेम है, यानी बहुत ज्यादा डिक्लाइन हमने नहीं देखा। कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस हमने लास्ट 6 क्वार्टर से देखा, जो कि एक पॉजिटिव फैक्टर है। इसलिए स्टॉक में हमने करेक्शन तो देखा बट उतना बड़ा करेक्शन नहीं आया क्योंकि स्टॉक शॉर्ट टर्म में बहुत बढ़ चुका था due to some news and everything. अगर स्टैंडअलोन रिजल्ट को भी देखें उसमें भी हमने अच्छा खासा ग्रोथ देख सकते हैं। 312 करोड़ का प्रॉफिट है जो कि लास्ट क्वार्टर में 292 करोड़ थे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमने अच्छा खासा ग्रोथ देखा एंड स्टॉक के लिए बहुत ही पॉजिटिव फैक्टर है। ओवरऑल लास्ट में अगर हम इस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रोमोटर का 50% से ज्यादा का स्टेक है, एफआई इज वेरी बुलिश, उनके पास 90% स्टेक है, डीआई के पास 10% है and public holding is almost 20%। तो पब्लिक एंड रिटेल इन्वेस्टर जो है वो बहुत ही बुलिश है, यानी रिटेल इन्वेस्टर का जो स्टेक है वो डीआई से भी ज्यादा है। तो डायरेक्टली बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर इन्वेस्ट किया है comparing to mutual fund and other things. So definitely आने वाले टाइम में ये स्टॉक सारे इन्वेस्टर को डिसअपॉइंट नहीं करेगा। बहुत सारे लोग शायद लॉस में, बहुत सारे लोग जो अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं। सो 2000 का आप बाई कीजिए, सारा प्राइस कैपिटल मत इन्वेस्ट कीजिए, आप 50% इन्वेस्ट कीजिए, 25-25% अगर और गिरता है देन यू कैन इन्वेस्ट. अगर यहाँ से बाउंस बैक लेकर ऊपर की तरफ जाता है सो देन डेफिनेटली आप 50% कैपिटल जो है वो दूसरे किसी स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो। यह था एसआरएफ को लेकर मेरा एनालिसिस। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। See you in the next video, till then good bye.